असलाम लेकुम देर स्टूरेंट्स इस फुटे लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं जो टॉपिक वो है स्केल्टल मिटेरियल टू परवाइड साइंटिफिक ओपिनियन फार लिकल्ट तो स्टूरेंट्स यह बहुत ही रिक्वेस्टेड टॉपिक है और आप लंगे रि इनको अपने साइंटिफिक ओपिनियन्स परवाइड करने के लिए या अपने क्राइब्स की इन्वेस्टिकेशन के लिए किस तरह से हम स्केल्टल मिटेरियल को यूज करते हैं तो इससे पहले जोब यह ने फ्रेंजिक्स की वीडियो बिनाई हैं अगर आपने नहीं देख करते हैं कि सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि स्केल्टल मिटेरियल होते क्या चीज़ हैं इनके पर कंसिस्ट करता है स्क याइप मिटेरियल its heart tissue that provides support and structure to the body and it also store minerals and blood cells अब यह हमारी tissues से बने वा होता है यह heart tissue होते हैं जो मारी body को supports and structure देते हैं क्योंकि यह bonds है तो bonds हमारी body को structure देते हैं और support देते हैं उसके इलावा इनके उन्दर blood cells पाइजाते हैं और यह minerals को store किया होता है इन्होंने अपने अंदर हैं इसे स्क्राइब के इंदर क्यों करते हैं कुणे का थे हुर से जो टो pregunt करने के बात किस तरह से हम अपने न की इंवेस्टिकिशन के लिए करते हैं, स्क्राइब जोंक्रोड थे दिन जोंस से स्क्राइब भी सिस्टेडी करते हैं, यह उसको जोंसके तिल और इघ्क्रेच्सादर हें, अनुन चैह से प्रेशकित को बनाइब भाग हो ऐसके denim मॉप इनि सोण वर इसके अलावा जैसे को को किलेक्ट करेंगे करेंगे कि प्रोस Πेर इसके सब्सक्यू करें गेंगें के सोफ्ट इसलк कुरिक उय्व करेंगे उनको a.a.a. clean photograph and measured और बाद में जो भी bonds बच जाएंगी खाली उनको clean करेंगे उनकी pictures बनाएंगे उनको measure करेंगे और फिर उनके जरी से different तरह के results निकालेंगे नेक्स्ट आजाता है skeleton material for legal purposes तो ये आपका जो main topic था कि skeleton material को हम लोग legal purposes में किस तरह से use करते हैं मतलब कानूनी मकासिद हासिल करने के लिए हम लोग skeletal materials या जो हमारी हडिया हैं उनको forensic scientist किस तरह से use करते हैं students बहुत से short सी video और इसमें हम लोग two the point बात करेंगे कि किस तरह से जो हमारे पास skeletal material को use करते हुए forensic scientist हैं वो legal purposes में कौन-कौन से काम कर सकते हैं इन हडियों को use करते हुए इसको पढ़ते हैं skeletal material can be used to provide scientific opinion for legal purposes अब इस skeletal material को एक बहुती variety of ways के अंदर legal purposes के लिए scientific opinion दे जाते हैं इनको use करते हुए इस बात का मतलब यह है कि कानूनी मकासिद हैं कोई भी कानूनी रिपोर्ट हम लोग ने बनानी है किसी भी हाथसे बगारा की और बहां पर जो scientific opinions होते हैं वो scientific observations के बाद किये जाते हैं और scientific observations जो हैं यह हमारे scientific scientists हैं वो करेंगे हमारे skeletal material को देख कर the purposes include identification of human remains estimation of age at death estimation of cause of death estimation of post-matum interval and reconstruction of events अब इन material को यूज करते हुए कौन-कौन से हम लोग काम कर सकते हैं तो forensic scientists skeletal material को legal purposes में यूज करके यह वाले काम कर सकते हैं identification of human remains estimation of age at death estimation of cause of death estimation of post-matum intervals and reconstruction of events अब इन सब topics को ही हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं सबसे पहले आजाता है identification of human remains skeletal material को use करते हुए human remains के identification करते हैं skeletal remains can be identified by comparing their bone structure to dental records, medical records और DNA profiles अब जो skeletal remains मिले हैं हमारे forensic scientist को या फिर forensic anthropologist को उनके identification किस तरह से करेंगे उनके bone के structures को जो भी हमारे crime में हमें कोई medical report मिला है कोई DNA पर file मिली है कोई dental record मिला है तो इन सब चीजों को compare करेंगे उनको पतर चल देगा कि जो हमारे पास skeletal remains मिले हैं इस person का हमारे crime के साथ क्या तालुक है this can be done by forensic anthropologist who is a scientist who uses their knowledge of human bonds to help solve crime and answer question about human remains अब बहुत easy से बाते हैं सिर्फ यह वाला जो हमारे पास subjective forensics का यह थोड़ा ड्राय है इसलिए आप लोगों को मुश्किल लगेंगी लेकिन मैंने कौशिस की है कि मैं बिल्कुल easy words में आप लोगों को explain करूं इसमें क्या होता है कि जो forensic anthropologist है वो ऐसा person होता है जो human bonds की study करता है वो हमारे skeletal remains को identify करेगा और उसके बाद identification के बाद उसके remain से किसी भी crime को solve करेगा और उस crimes में जो भी legal questions है उनको answer करेगा तो skeletal material को use करते हुए हम लोग जो एक और scientific opinion दे सकते हैं वो है estimation of age at death skeletal material को use करते हुए जो forensic scientist है या forensic anthropologist है वो पता कर सकते हैं कि कौन सी age पर इस human being की death हुई थी the age of a person can be estimated from the development of their bonds अब development of bonds की वजह से एक परसन की age के बारे में बता सकते हैं forensic scientist for example the bond of a child is still growing so they will look different than the bonds of an adult अब जिस तरह जिस तरह हम लोग ग्रो करते हैं वैसे वैसे हमारी bonds में भी changes आती हैं तो किसी भी crime के अंदर forensic scientist इस चीज़ का बता सकते हैं कि यह जो skeletal remains हैं जिस इनसान के हैं वो कौन सी age में उसकी death हुई थी next जो हमारे पास आता है वो है estimation of cause and death इसमें क्या होगा कि skeletal remains को या skeletal material को use करते हुए जो forensic scientist हैं वो बताएंगे कि जो भी human being था वो किस वज़े से death हुई थी the cause of death can be determined by examining the bonds for signs of trauma disease are poisoning अब bonds के identification के जरिये से यह जिस पता चल जाती है कि जो death हुई है क्या वो किसी trauma की वज़े से हुई है किसी disease की वज़े से या किसी तरह की poisoning की वज़े अगर स्कॉल के अंदर एक गन का शूट हुआ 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 का साइन होगा तो पता चल जाएगा कि एक वायॉलाइंट थी तो स्टुडेंट्स आप लेकर रहे हैं कि किस तरह से हम लोग skeletal material को use करके अपने scientific opinion परवाइड करते हैं अपने legal cases के अंदर नेक्स्ट हमारा पास आता है estimation of post martem interval students post martem interval इसको हम लोग PMI कहते हैं यह कैसा process है जिसके जरी से बताया जा सकता है कि इस person की death हुई है वो कितना time पहले हुई है तो इसके अंदर skeletal material को use करते हुए forensic scientist जो है वो इसी चीज़ को बताएंगे उसका post martem करके कि कि इस time पर इस person की death हुई है the time since death can be estimated from the condition of the bonds bonds की condition को देख के death के जो time है उसको पता कर सकते हैं कि कितना time पहले इस person की death हुई है for example bonds that are found in a shallow grave will deteriorate more quickly than bonds that are found in a deep grave अब कोई skeletal material है जिसको forensic scientist ने किसी कबर के अंदर से निकाला है तो उसकी जो हालत है उसको देखते हुए पता चल जाएगा कि वो shallow grave में था या फिर deep grave में था मतलब उसको दफनाएवे कम अर्था हो गया है जो जादा time हो गया है तो यह आपने एक और point देखा किस तरह से skeletal material को use करते हुए हम लोग अपने legal crime का जो scientific opinion है वो provide कर सकते हैं next point आता है reconstruction of events कि जो events गुजर गए हैं उनकी reconstruction कर सकते हैं forensic scientist skeletal material को use करते हुए the events leading up to and after death can be reconstructed by examining the bones for sign of trauma like stab wound or gun shoot wound अब bones की examination करते हुए reconstruct कर सकते हैं हम event को किस तरह से इस person की death हुई थी for example sign of trauma or stab wound हम लोग कहते हैं किसी चाकू की जखम को और gun shoot का wound जो gun shoot से कोई जखम आया हो तो bones को use करते हुए हम लोग reconstruct कर सकते हैं उस event को जो पहले गुजर चुका है कि किस तरह से इस person की death हुई थी this can be helpful in determining how a person died and how may have been responsible for their death इससे पता चल जाता है कि person की death कैसे हुई है और कौन उसकी death का जिम्मेदार है तो students यहां पर हम लोग ने कुछ points पढ़ें जिनके जरिये से हम लोग ने देखा किस तरह से skeletal material को use कर सकते हैं हम लोग scientific opinion provide करने के लिए अपने legal crimes के लिए तो I hope so यह आपके लिए बहुत helpful रहेंगे लास्ट पर एक और slide मैंने अड़ किये कंद्रूजन के लिए ताकि revise हो जाए कि हम लोग ने क्या पढ़ा है इसमें हम लोग ने पढ़ा है कि जो skeletal material है किस तरह से legal cases के अंदर information का source हो सकते हैं उसके लावा हम लोग ने इस forensic anthropologist के बार में बढ़ा था कि वो किस तरह से human bonds को study करते हैं crimes को solve करने के लिए और जो हमारे जो भी legal question answers है उनको वो देते हैं bonds को study करते हुए ही तो students आपको में वीडियो कैसी लगी है मुझे comment section में लाजमें बताय करें और students मैंने आप लोग को बताया था कि आप लोग के बाद मैं आप लोग के लिए पीपीएसी के questions की series लाओंगी उसके लिए आप लोग मुझे मेरे instagram और facebook page पे लाजमें follow कर लें क्योंकि आपके exams के बाद ही इंशाला मैं आपके लिए जो है MCQ series स्टार्ट कर दूँगी जो आपके PPSC के लिए helpful होगी और एक और मेरे आपसे request है कि अगर अब तक आपने में चैनल को subscribe नहीं किया तो उसको लाजमें subscribe कर दें और बेल आइकन को प्रेस्ट कर दें के लिए नहीं आने वाले वीडियो आपके पास आती रहें तब तक के लिए अला अफेस बहुते हैं हम लोग नहीं वीडियो में और अगली वीडियो में इंशाला हम लोग पढ़ने वाले examination of crime scene evidences और मेरी जितनी भी पहले forensic की वीडियो हैं उनको जाकर लाजमी देखिए वह भी आपके लिए बहुत helpful रहेगी